नमबर वन पेसाब में ज्यादा पीलापन आने लगे तो निम्बू वाला पानी पीना सुरू कर दें नमबर टू दूद में नमक मिलाकर पीने से खून की कमी दूर होती है नमबर थ्री यदी दुबले पतले लोग बासी मू अनार का सेवन करेंगे तो वह जल्दी मोटे ताजे हो जाएंगे नमबर फोर पेसाब को बहुत देर तक रोक कर रखने से आपको पत्री की बिमारी हो सकती है नमबर फाइफ ज्यादा चाई के सेवन से होट काले हो जाते हैं नमबर शीक्स रोजाना तीस मिनट टहलना आपको सैकरो बिमाडियों से बचाता है नमबर सेवन निम्बू के इस्तिमाल से आपकी यादास्त अच्छी होती है नमबर एट दिमाग से ज्यादा काम करने वाले लोग सबजियों का सेवन अधिक करें दिमाग को ठकावट कम महसूस होगी नमबर नाइन ज्यादा प्यास लगी होने पर पानी एक साथ ना पियें बलकी घुट-घुट कर पियें नमबर टैन ठंडी रोटी खाने से जिगर को ताकत मिलती है नमबर अलेवन गाजर का मुरब्बा खाने से दिल जवान और सेहदमंद रहता है नमबर ट्वेल्ब निहार मू रोजाना दही खाने से चहरे पर जुरिया नहीं पड़ती नमबर ठाटीन सिमला मिर्च दिल को सेहदमंद बनाती है और कैंसर से बचाती है नमबर फोटीन हरी सबजियां जैसे मटर, पालक और खीरे वगेरा खाने से डिप्रेशन को भगाया जा सकता है नमबर फिप्टीन गुस्से में खाना ना खाएं ऐसा करने से बदहजमी हो सकती है नमबर सिख्टीन जिन लोगों को गुर्दे में परिसानी हो वह केला ना खाएं नमबर सेवंटीन कमर और घुटने के दर्द के लिए कुबेरा का हलवा बना कर खाओ नमबर एटीन ज्यादा दिमाग की टेंसन होने पर आप ज्यादा पाने पियो टेंसन कम होती है नमबर नाइंटीन अगर आपको भूलने की बिमारी हो तो आप आम का सेवन करें नमबर ट्वेंटी अगर कोई पौधा मुर्जाने लगे तो उसके तनों पर दही लगा दे पौधा दुबारा उग जाएगा नमबर ट्वेंटीन कोल्ड रिंग के अधिक सेवन से गुर्दे खराब होते हैं नमबर ट्वेंटी टू एक इलैची का दाना खाकर उसके उपर पानी पी लेने से कबज खुल जाती है नमबर ट्वेंटी थ्री रात को सोते समय एक ग्लास दूद में दो चुटकी हल्दी पौडर डाल कर अच्छे से पका कर जरूर पिया करें दिन भर एक्टिब रहेंगे नमबर ट्वेंटी फोर सुभा उठकर दो ग्लास गुनगुना पानी जरूर पिया करें सरीर से खराब चर्बी कम हो जाएगी नमबर ट्वेंटी फाइफ पानी पीने के बाद दो बदाम रात को भीगे हुए जरूर खाएं दिन भर एक सकती महसूस करेंगे नमबर ट्वेंटी सिक्स हो सके तो दो पहर का खाना खाकर थोड़ा अराम कर लिया करें आपकी सेहत के लिए बहुत जरूरी है नमबर ट्वेंटी सेभान मोटी गर्दन वाले लोगों की अकल कम होती है 28. कानों में कम सुनाई देता हो तो उंगली पर थोड़ा सा नारियल तेल लगा कर कानों में फेरो बहुत लाब होता है 29. रोजाना पानी पीकर पेसाब कर लिया करो गुर्दे जल्दी खराब नहीं होंगे 30. उल्टे पाउं चलने से मोटापे में कमी आती है 31. निम्बू के छिलकों को दातों में रगणने से पीलापन खत्म हो जाता है 32. ज्यादा चाय और कॉफी के सेवन से होट काले हो जाते है 33. रोजाना खीरे के सेवन से लकवा की बिमारी कम होती है 34. सफेद जीरा का सेवन करने से आखों की रोसनी बढ़ती है 35. अगर आपके सरीर से बदबू आती हो तो पानी में फिटकरी मिला कर सामिल करें और उससे नहाएं लाब होता है फ्रेंट्स इस बीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प मिली हो तो प्लीज बीडियो को लाइक करें दोस्तों और परिवार में सेयर करें और मेरे ऐसे ही हेल्थ टिप्स और किचन टिप्स के बीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा कर All पर टच कर दें ताकि जब भी मैं न्यू बीडियो अपलोड करूं उसका नौटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे बीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद आपका दिन सुब हो